का कि अनमस्कार दोस्तोँ आप सब क्या से हैं इंद इस थो आज जो हम करते हैं लोगे दिनार्क अधीनस न्याटलय के बारे में अधिनस न्याल्यू तो यह आर्टिकल हमारे 237 तक हो जाएंगे आज है ना वन ये 226 से 237 तक आर्टिकल करने कम्प्लीट तेखना हाई कॉर्ट के हमने किया थी 225 तक हाई कॉर्ट आज हम करेंगे 226 से 226 231 तक बल्कि 237 तक कर लेंगे यानि कि हमारे जो इस्टेट होगा है ना राज्य सरकार तो आर्टिकल नंबर 226 से 231 तक एक बार देख लेते हैं इसका टाइटिल क्या क्या होता है कि 226 में तो रिट्स जारी करने का अधिकार होता है है ना हाई कोर्ट रिट्स जारी कर सकता है पांच परकार की रिट्स होते हैं 227 231 यह हाई कोर्ट सक्पेट हो जाएंगे हमारे 227 में क्या होगा कि जो अधिनस्त नयाले हैं वो हाई कोर्ट के अंतरगत आएंगे हैणिंगे हाई-कोर्ट की जो अधिकारिता चेतर है वो अधिनस्त नयाल्यों पर भी होगी की हाई-कोर्ट की लखो के पदाधिकार हैं उनके खर्च जो हाई कोर्ट के भी expenses होते हैं अपने कुछ वो कहां से दी जाएंगे और 30 में होगा कि हाई कोर्ट के जो अधिकारिता छेद रहे हैं वो कुछ केंसासित राज्यों या यूटी पर भी लागू होंगे जो संसासित राज्यों होते हैं union territories उन पर भी लागू हो जाएंगे और 31 में हैं कि जो भी नया हाई कोर्ट इस्थापित करेगा इस्थापन का अधिकार केवल और केवल संसद के पास होगा नया हाई कोर्ट इस्थापित करने का अधिकार संसद के पास तो इनके बारे में हमें करना है फिर एक इनके अलाव हम टेबल बनाएंगे जिसमें हाई कोट सो रिष्टेट आ जाएंगे या उनकी फिर ये बैंचीज कहां कहां पर होती है खंट पीट अनुचे नंबर 226 में देखना 226 में हाई कोट जारी करता है और 32 में हम अपने अधिकार मांगते हैं हाई कोट या सुप्रिंग कोट से इसका टाइटिल हो जाएगा जैसे मौली का धिकारों का सम्विदानिक उपचार अनुचेद बत्ती जिसको भीमरावं बेड कर जीने सम्विदान की आत्मा और हिर्दे कहा था है ना उस बारे में बात कर जाया है तो पांच परकार की रिट्स कौन कौन सी होंगी नंबर एक परमादेश मेंडामस नंबर दो अधिकार परच्छता क्यू आरंटो तीन नंबर हो जाएगा बंदी परत्यक शिकरन हेवियस कोर्पस और नंबर फूर हो जाएगा परतिसेद यानिके प्रोहिबिशन और नंबर शिक या जाएगा फिफ्ट उत्परेशन की है ना सर्टियो दे रही है यह पांच परकार की रिट्स जारी करता है हाई कोर्ट देखना एक तो अनुचे नंबर बत्तिस में दिया है एक 139 में और एक 226 में आज हम यह पढ़ रहे हैं 226 में इन तीनों में क्या हैं पांच परकार की रिट्स हैं इसमें तो सुपरिंग कोर्ट जारी करता है Supreme Court और इसमें High Court जारी करता है और ये नागरिकों के लिए होता है जो भारतिय नागरिक है वो इन से अनुछेद 32 के आधार पर मांग सकते हैं एक सम्विधानिक उप्चारों के लिए कोई मदद हैल्फ उनको चाहिए असिस्ट है ठीक है ना तो 226 में पांच परकार की रिट्स क्या होती है एक बार इनके बारे में चल्चा कर लेते है ये मॉलिक अधिकारों में ऐसे बहुत डीपली बताए गया है आपको एक तो होती परमादेश परमादेश है ना मेंड़मस एक होती अधिकार परच्छता अधिकार परच्छता अधिकार पुछे जाएंगे क्यों वारंटो क्यों वारंटो एक हो जाएगी बंदी परतियक्षी करना बंदी परतियक्षी करना बंदी परतियक्षी करना हेवियस कोर्पस हेवियस कोर्पस और एक परतिसेद परतिसेद परोहेबिशन परोहेबिशन और एक उत्परेशन उत्परेशन सर्ट्यूरेदी और एक परकार की रिष्ट होंगे यह वन टू थी फॉर फाइव इसमें जरूरी नहीं कि आप इसी करम्में सी सिक्वेंस में रखें आप सेकिंड को फर्स्ट पर बोल सकते हैं फर्स्ट को थर् इस्टे भी बोलते हैं इस्टे या या चीका या फिर रिट्स तो रिट्स जारी करने का अधिकार किस किस को है जो भी अभी लेके नयाले होंगे अभी लेके नयाले कौन कौन से होते हैं हाई कोर्ट और सुप्रिम कोर्ट यह पांच परकार की रिट्स जारी कर सकते हैं अग की duty है, अगर वो अपना काम नहीं करता है, तो परमादेश की रिट जारी होगी, सरकारी पदाधिकारी के लिए, अधिकार परच्छता के लिए, क्यों वारंट हो, अधिकार परच्छता के रिट हाई कोट तब जारी करते हैं, अगर कोई सरकारी पदाधिकारी अपने अधिका अगर वो नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ एक परमादेश की रिट जारी हो सकती है कि इन्होंने अपना कारी क्यों नहीं किया जब किन के करने का था और अगर वहां का कोई छोटा पदाधिकारी ऐसा कर देता है हमारे जो डोकुमेंट से वो अटेस्ट्री कर देता है पुछे जाएंगे अगर वो ज्यादा ही कारिये कर देता है बंदी परत्यक्षी करने किसी प्राइवेट वेक्ति या किसी सरकारी वेक्ति को अगर अवेद रूप से बंदी बनाया गया है तब उसकी जमानत होगी पहले बेल के लिए जारी करते है जैसे जिला कोट होती है इडिश्टी कोर्ट. तो जिला जो नयाल ले होगा वो अधिनस नयाल ले हाइए जिला पर लो होगए अलिजी और ठाइना है. आप इसको याल फिर मौत की सजा दी जानी है, मौत की सजा जो देंगे ऐल ही हाइकर आपकर आपकोलपे gefragt देता है y deflame नियालियों ने भी ऐसी कोई सुनवाई कर दी हैं जो उसके अधिकार छेत्र में नहीं है हाई कोट परती सेध की रिट जारी करके उस केस को अपने पास ट्रांसपर करवा लेगा क्योंकि वो आदेशी वो जज्जमेंट तब तक मनने नहीं होगा अगर जीला जज्ज ने हाई कोट से सत्यापित नहीं कराया है वो ओडर अगर बिना सत्यापन के उसने जारी कर दिया अब वो गलत ओडर हो जाएंगे परतिशेद की रिट अधिनस्त नयालियों पर जारी होगी ऐसे अधिनस्त नयालियों में वो केस जो उसके अधिकार छेतर में नहीं आते है अगर वो ऐसो पर सुनवाई करते हैं है दोसरा उत्परेशन की रिट कब जारी होगी अगर किसी अधिनस्तनयेल्ले ने ऐसा कोई फैसला दे भी डिया हो जो उसको नहीं देना चाहिए थे जिए अधिकार चेत्र में नहीं था है नो तो ये दोनों तो अधिनस्तनयाल्लयों के लिए हैं जिला ने अमलों के लिए और ये दोनों सरकारी पदाधिकारियों के लिए आ जाएंगी और बंदी-पर्तियक सिकर्ण की रिट, हेबियस कॉर्पस की रिट, ये सरकारी और प्राइवेट दोनों के लिए याद रहेगा ना, तो 226 में क्या है कि हाई कोट इसमें पांच परकार की रिट जारी कर सकता है, कौन सी कब करनी है, ठीक है ना, तो रिट का मामला किन-किन अनुच्छेदों में है, 32 में, 149 में, और 226 में, किन आर्टिकल्स में हाजएगा, अब पढ़ते हैं, 227 में, हाई को हाई कोट के जो अपने जज्जमेंट होंगे, या अधिकारिता चेतरी, यह अधिनस्त नयाल्यों पर भी लागू होगी, तो अभी लेकी नाल्ये का मतलब है, जो वो डिसिजन देगा, वो इस क्रिफ्टिड होंगे, लिपी बद कर लिये जाएंगे, और वो अधिनस्त नया लिया लेको, 28 में, 228 में क्या है, कि अगर कोई केस ऐसा चलना हैं, और उसको हाई कोट कभी भी इस्थानां तरीक करवाए सकता है, अपने पास, केस ट्रांस्पर, केस ट्रांस्पर हो सकता है, इस्थानां तरीक। हाइकोट को ऐसा लगता है कि इस केस में पेंदेंसी बहुत ज़्यादा होगी है यह ना बहुत टाइम इसमें लगया तो उसकी चानभीन करने के लिए अपने पास टांसपर करवा सकता है 29 में क्या है High court के अपने कुछ खर्च हुआ करते हैं उचनेयले के भी अपने खर्च होंगे महां के कुछ पदाधिकारी होंगे कुछ और भी expensive होंगे तो वो खर्च कहां से दिये जाएंगे राज्य की समा के लित निदिया संचित निदि से हाई कोट के अन्य पदाधिकारियों के खर्च expensive जो होंगे ये कहां से राज्य की समा के लित निदिया संचित संचित निदि से दिये जाएंगे आर्टिकल नमबर 230 हाई कोट के जुरिश्डिक्शन ये केंसासित राज्यों पर भी लाग होगी कहीं कहीं कि ये केंसासितराज्ये सिर्फ एक है classy जिसका अपना सवतंत्र हाई कोट है बाकि जो भी और यूटीज है उनका अपना हाई कोट नहीं है वो किसी नदे हाई कोट के साथ में attach की गए है जैसे अगर कहें कि अनमान निकोबार का हाई कोट कोई सा भी नहीं को लिकाता हाई कोट की जो जुरिश्डिक्षन है वो अनमान निकोबार पर भी लागो होगी मदराज हाई कोट है जैसे चन्नी है ना इसकी अधिकारिता छेत्र पंडिजेरी पर भी लागू होगी तो जो हाई कोट का अधिकारिता छेत्र हाई कोट का जुरिश डिक्षन या अधिकारिता छेत्र अधिकारिता छेत्र ये किस पर लागू होगा ये केन साशित या संग साशित राज्यो पर भी लागू होगा किन साचिर राज्यों परलाग होगा ठीक याद रहें कि बात है आगे बढ़ते हैं अगर ने हाई कोर्ट की इस्थापना की बात आती है तो इस्थापना कौन कर सकता है संसद केवल और केवल संसद को दिकार है अनुछे नमबर 231 पढ़ेंगे हैं 231 में किने हाई कोर्ट की इस्थापना कीवल संसद करेगे हाई कोर्ट की इस्थापना करने का अधिकार संसद के पास है केवल और केवल संसद कर सकते बस ठीक है अभी आपको एक टेबल लिख यह जिसमें सभी हाई कोट उसके मुख्यले और उनकी जो bench circuits वो कहां खंड़ पीट कहां बनी हुई है ठीक है ना इसे आप नोटर लीजे तब तक अच्छा तो अब हम करते हैं उस नयले की खंड़ पीट के बारे में कि कौन सा उस नयले है किस राज्ये का होगा उसका मुख्याले कहां पर होगा उसकी खंड़ पीट देखना खंड़ पीट को bench कहेंगे bench है ना शाखा जैसे ब्रांच होती ना तो हाई कोट की क्या हो जाएग बर यह बहुत ज्यादा कोस्चन हा रहा है कि यह सब्सक्राइब कर और का सिर्य नगर शहएं कोकर्फ इसकी घंड़। इसकी खंड़ पीट कहां पर आज वी एं हमें हिमाचल परदेश का कहा है हिमाचल परदेश का शिमला में शिमला में शिमला में इसका मुख्याल ले यानि कि हिमाचल परदेश हाई कोट शिमला इसकी कोई खंड पीट नहीं है ऐसे उत्राखंड का कहां पर हो जाएगा नैनिताल नैनिताल देखना उत्राखंड के मामले में एक दिक्सित आयोगी जो इसकी जाज कर रहा है दिक्सित आयोग ने अपनी रिपोर्ट परस्तुर कर दी उसने रिकॉमेंड किया है कि हाई कोट तो होना चाहिए देहरादून में और यहां की जो कैपिटल है वो नेनी ताल में होनी चाहिए अब क्या है कैपिटल तो देहरादून है और हाई कोट उसका नेनी ताल में यह चेंज हो जाएगा फिर ऐस्थाई रूप से बनी हुए नेनी ताल में ऐस्थाई है ना इसकी कोई खंपीट नहीं है कोई ब्रांच नहीं है कोई सर्किट नहीं है उत्तर पर्देश का कहा है यह इलाबाद में आ जाएगा इना इलाबाद यह परियाग राज इसकी कोई खंपीट नहीं है सुरी खंपीट तो इसकी लखनो में इसकी खंपीट कहा है लखनो में बैंच कहां लगती है लखनो अगली मांग करने की मेरट में आ कहीं परिष्थापीत हो जाए लेकिन वो हुई नहीं है पितक ऐसे पंजाब हरियाना और चंडीगड इन तीनों का इन तीनों का आए चंडीगड में चंडीगड इसकी कोई खंड पीट नहीं है ऐसे ही राजिस्थान का का है जैपूर में है जैपूर में तो इसकी बैंच है यह जोधपूर में है बनावा जोधपूर जोधपूर और इसकी बैंच का है जैपूर जैपूर देखना ज्याद है तर हाई कोर्स उनकी राजधाने में हैं लेकिन कुछ राजधाने में नहीं है गुजरात का है एहमदाबाद में इसकी कोई पीट नहीं है इन चार राज्यों का गहां जाएगा बंबई में आजाएगा अब तो नाम चेंज होगे मंबई हाई कोट इसकी बंबई ही लग दिए 2016 में इसका नाम चेंज कर दिया मुंबई यह कहा है मुंबई में और इसके जो ब्रांच होगी यह बैंच जाना खनपीट एक तो आजाएगी आज बंबई में मुख्याले पंजी में तो पंजी में इसकी साखा और एक है औरंगाबाद औ और एक आजाएगी नागपूर तो यह तीन आ जाएँगे इसके इना बैंच पंजी औरंगाबाद और नागपूर यह चादर जाएग और करनाटक का बैंगलूर में और ऐसे केरल और लक्सिदीव का एक हाई कोट हो जाएगा इनका अयर्ना कूलम इसकी भी कोई बैंच नहीं है नहीं बैंट रोल की ठीक है ना तो आपको यह इनकी जो खंड पीट है इस यह टेली करने के लिए आ जाता है क्वेश्चन कि साइकोट की कहां पर यह नोट कर लीजे फिर आगे बढ़ते हैं इसको आप नोट कीजिए आगे बढ़ते हैं तो दे इसका चिन डी मदराशाई कोट क्या इसकी कोई प्लश है इसकी कोई बैंच नहीं है अगर राक इंडिबीसा और राजदानी से अलगी होगा। राची कोई बैंच नहीं है जार खंड कहा हो जाएगा राची कोई बैंच नहीं है पश्ची मंगाल और अनमान निकोबार का कोली काता है कोड़ कोली काता ठीक है ना? पुराद नाम होई ता कलगत्त हाई कोड़ोर्ट इसकी बैंच को यह इते सीता करता है इसकी बैंच नहीं होगी अरोनाचल पर्देस श्टेट्स हुआ करते हैं हिन्हें optics के भ्येजरी है अब ये चार बचे हैं इन चारों का अवनेचल पर्देश असम नागलेंड मिजोरम इनका सबका कहा है गोहाटी हाई कोर्ट और इनकी जो बेंच हो जाएगी सेश तीन नज्जों की अलग-अलग राजधानियों में इनकी बेंच हो जाएगी इखन पीट हो जाएगी टो एक हैंन्य मिजोरम की है मिजोरम की वजोर आई-ina में हो जाएगा आई जूल यानि के हाई कोड तो कौन सा होगा गोहार्टी और यहां पर इसकी बेंच यह तीन इसमें हो जाएगी सिटेज में ठीक है यह नोट कर लीजिए आगे बढ़ते हैं फिर अब कितने चार और रस्ते हैं स्टेट्स इनको करते हैं तो यह आप नौट कीजिए हैं चार इस्टेट कौन से एक तो यह एमम्ट के नान से जैसे कौन सा तिरपुरा मनिपूर और एक दिल्ली का अपना हाई कोट होगा उनको कर लेते हैं आगे बढ़ते हैं तो आगे देखें पांच इस्टेट और में गल्ले काहां पर हो जाएगा सिलों में गल्ले की राजधानी क्या सिलों तो इसका हाई कोट इसकी कोई बैंच नहीं हो मनिपूर का मनिपूर का इंफाल में इसकी भी कोई बैंच नहीं है तिरपूरा का अगर तला में हो जाएगा ऐसे है अगर तला इसकी भी कोई बैंच नहीं होगी कोई खंट वीट नहीं होगी दिल्ली के बारे में देखना दिल्ली एक मात्र ऐसा संगसासित राज्ये हैं जिसका अपना सवतंतर हाई कोट है इस एक मात्र यूटी है के निसासी तरजी यूनियन टेरिटी इस्थापना कब हुई थी 1966 में ठीक है ना इसकी भी कोई खंपीट नहीं है आंध्र पर्देश का जो 2019 में बना हैं अमरावती है अमरावती है पहले तेलंगाना का और अंध्र पर्देश काई किता है लेकिन 2019 में इसका अलग बना दिया गया तो इस तरह जो हमारे स्टेट हुए कितने है 36 और हाई कोट्स टोटल कितने हाई कोट्स अगर आप यह काउंट करकर देखें यह 25 और टोटल स्टेट्स कितने आ जाएंगे अगर यह जोड़ते हैं तो 36 हैना काउंट करके देख लेना आप यह ठीक है ना यह आर्टिकल हमारे कहां तक हुए है यह जैसे 237 तक हम करते हैं 232 से लेकर 237 तक तो जो हमारा इस्टेट का एक यह पूरा चैप्टर है कंप्लीट हो जाएगा आप चाहिए तो इसको नोट कर लिजिए कि अब देखना अब आएंगे अधिनस्तनाय लें 232 से आगे अधिनस्तनाय लें कि जो जिला इस्तर पर होते हैं अधिनस्तनाय लें ना बोलते हैं जिला और सत्र नयाय दिया से तो जिला इस्तर पर क्या होंगे जिला एंव सत्र नयाय दिया है ना इस्तिक्ट और से शिशन पर एक तो पर होते हैं एक जिले का एक हो जाएगा है इनको हम क्या कहेंगे अधिनस्त ने अधिनस्त ने अधिनस्त ने यह सिविल कोड और यह डिश्टिक कोड भी कहेंगे तो यह आर्टिकल आ जाएगा 232 और 237 तक 232 से 237 इनके बारे में देख लिए टाइटल बस यह कोश्चन आता है कि जो जिला नियाधिस होता इसकी नियुक्ति कौन करते राज्य पाल महुंदी बस ज्यादा निसी कोश्चन आया जी 31 नहीं 231 तक होगी न बत्तिस से आगे है न आर्टिकल नंबर 232 यह तो निर्सित है न आज की डेटेमिस में कुछ नहीं लिखा हुआ निर्सन या निरस्थ है न ब्लेक 233 234 35 236 237 इन में देख लिए आप टाइटल याद रखना आपके वड़े जैसे जिला नयाल लेके नयाधिस की नियुक्ति है नयाधिसों की नियुक्ति है इनकी नियुक्ति कौन करेंगे राज्य पाल महुंदे करते हैं तो नियुक्ति कौन आजएगा राज्य पाल नियुक्ति राज्य पाल महुंदे करते हैं ठीक है न जिला नयाल ले में या जिला और सत्र नयाल ले में अन्य नयाधिसों की नियुक्ति कौन करेंगे ये भी राज्य पाल अन्य नयाधिस की नियुक्ति राज्य पाल करते हैं 235, 36 और 36 में, 235 में क्या होगा, कि जो अधिनस्त नयाले हैं, ये हाई कोट के जुरिजिक्शन में कार्य करेंगे, यानि कि हाई कोट के जजमेंट होंगे, जो निर्ने होंगे, वो अधिनस्त नयाले पर या सिविल कोट पर भी लागू होंगे, ठीक है न? जो जिला नयाले हैं, ये हाई कोट के अधिन होंगे, हाई कोट के अंतरगत कारी करेंगे, हाई कोट के सभी जजमेंट इन पर भी लागू होंगे, 236 में आ जाएगा, जैसे जिला जजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजजज सिविल जज जो दिवानी मामलों की सुनवाई करते हैं और जो सेशन जज होते हैं यह जो फोजदारी के मामले होते हैं किर्मिनल केसी इनकी सुनवाई करते हैं इनकी साहेता के लिए मossa करते हैं जैसे मुन्सिंत मजिस्टेट इसको मुनेफोर ज़जभी कहें और एक होते हैं फिर दूसरे कि जूडीश्यल माझिस्टेट इनकी साहेता केम अर्य किरिया मुझे कर्षा कैसे 237 में क्या जायेगा जीला जजो के साहेता पाला के लिए उनके असिस्टेंच जो होंगे magic state यह गढ़ नीचे देखें तैसील पर या बलोक इस्तर पर कारिय करते हैं जैसे हमारे यहां पर बलोक में तैसील इस्तर पर शाकाइय होती हैं उनके हे investigators को जाएंगे , तो खैर 232 से 237 तक यह अधिनस्त नयालों के या उनके जो अधिन नयाल्य होते हैं , उनके नयार्टिस से बारे में एक लाइन में आ Anders नयाल्यमें नयादिस्व के नियुकति कुद्धॉक हो वो राज्जेपाल महदे करते है , ठीक है Guess तो यह हमारे article complete हो जाते हैं राज्यों का chapter close तो मैं आशा करता हूँ आपकी यह समझ आया होगा अच्छे से अगर फिर भी नहीं तो comment box में आप लिख कर बताईएगा तेंक यू